30 जुलाई 2023 को pakistan के उत्तर पश्चिमी khyber pakhtunkhwa प्रांत में एक राजनीतिक रैली में आत्मघाती बम विस्फोट हुआ, जिसके परिणामस्वरूप कम से कम 44 लोगों की मौत हो गई और लगभग 200 अन्य घायल हो गए। इस हमले में Jamiat Ulema Islam party की एक राजनीतिक सभा को निशाना बनाया गया। Islamic State आतंकवादी सेल ने इस घटना की जिम्मेदारी ली है। इस घटना से जानमाल का काफी नुकसान हुआ है और क्षेत्र में राजनीतिक हिंसा और सुरक्षा को लेकर चिंताएं बढ़ गई है। pakistan इस दुखद घटना के बाद से जूझ रहा है और पीड़ितों के लिए अंतिम संस्कार किए जा रहे हैं। अधिकारियों द्वारा हमले की जांच शुरू करने की संभावना है और जैसा कि सभी जानते हैं कि यह pakistan में शुरुआती बिंदु है, क्योंकि उनके पास पहले से ही अंतर्निहित आतंकवादी शिविर है और जिनका उपयोग कश्मीर और भारत के अन्य हिस्सों में किया गया था। इन आतंकवादियों को फंडिंग नहीं मिल रही है, इसलिए ये अपने ही देश को बर्बाद कर रही हैं। जैसे-जैसे स्थिति सामने आती है, अधिकारियों के लिए हमले के पीछे के दोषियों का पता लगाने के लिए गहन जांच करना और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए उचित उपाय करना महत्वपूर्ण है, जो pakistan में होने की संभावना नहीं है। pakistan ने तालिबान बनाया, अब वह दिन-रात pakistan को नष्ट कर रहा है। इस देश को चीन के अलावा अन्य देशों से कोई समर्थन नहीं मिलेगा, यहाँ तक कि वह आजकल बैकफुट पर जा रहा है। कुल मिलाकर इस तरह की घटनाएं आतंकवाद से उत्पन्न मौजूदा चुनौतियों को उजागर करती हैं और विश्व स्तर पर शांति, स्थिरता और सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए निरंतर प्रयासों की आवश्यकता को रेखांकित करती है। अपडेट। हमले में मरने वालों की संख्या बढ़कर बावन हो गई है, जबकि 200 से अधिक लोग घायल हुए हैं। पाकिस्तानी सरकार ने हमले के पीड़ितों के लिए तीन दिन के शोक की घोषणा की है। जिस इलाके में हमला हुआ, वहां पाकिस्तानी सेना ने तलाशी अभियान शुरू कर दिया है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने हमले की निंदा की है और पीड़ितों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है। संयुक्त राष्ट्र ने आतंकवाद के सभी कृत्यों को समाप्त करने का आह्वान किया है।